सुप्रभात विद्यार्थियों। N G Vartak English medium high school and junior college. Standard eight subject Hindi entire. आज के ऑनलाइन अध्ययन अध्यापन में आप सभी का स्वागत है। आज हम विषय हिंदी के तासिका में पाठ दूसरा, तीसरा, लकड़हारा और वन इस पाठ का दूसरा भाग सीखने वाले हैं। विद्यार्थियों, लकड़हारा और वन पाठ का दूसरा भाग सीखने से पहले हम सीखे हुए पाठ का पुनरावर्तन देखेंगे। विद्यार्थियों, हमने पहले दृश्य में देखा कि एक लकड़हारा जो है वह लकड़ियाँ काटने के लिए पेड़ के पास जाता है और वहाँ पे वह जब लकड़ियाँ काटने के लिए अपनी कुल्हाड़ी हाथ में लेते हुए लकड़ियाँ काटने जाता है, तभी क्या हो जाता है कि कुल्हाड़ी पेड़ पर चलाते समय उसकी जो कुल्हाड़ी है वो क्या हो जाती है, नदी में गिर जाती है और लकड़हारा क्या हो जाता है, बहुत चिंतित हो जाता है, क्योंकि कुल्हाड़ी जो है वही उसकी क्या है, जीवन संगिनी है, जीवन सहारा है। उसी के कारण वो क्या करता है, लकड़ियाँ काट कर बेचता है और अपना पेट पाल लेता है। इस तरह से वो क्या हो जाता है, उसकी कुल्हाड़ी जो है वो नदी में गिर जाने के कारण वो बहुत ही दुखी हो जाता है और वहाँ पे ग्रामीण का वेश धारण करके भगवान आ जाते हैं। यानी भगवान जो है वो क्या करते, वेशांतर करके ग्रामीण व्यक्ति के रूप में उसके सामने आ जाते हैं और उसे पूछते हैं कि तुम क्यों दुखी हो। तभी लकड़हारा उन्हें बता देता है कि मेरी कुल्हाड़ी जो है वो लकड़ियाँ काटते समय नदी में गिर गई है और वो न होने के कारण मैं कुछ भी नहीं कर सकता, मुझे आज के दिन भूखा रहना पड़ेगा, मेरे बच्चों को भूखा रहना पड़ेगा। तभी वो ग्रामीण क्या करता है, लकड़हारे को मदद करने के लिए तैयार हो जाता है और वह क्या करता है, नदी में कूदता है और एक एक करके कुल्हाड़ी वो निकालता है। जब वह पहली बार चांदी की कुल्हाड़ी निकालता है तभी वो क्या करता है, लकड़हारे को पूछता है। तभी लकड़हारा क्या कहता है उसे कि यह तो मेरी नहीं है।
फिर वो जो ग्रामीण व्यक्ति है, वो वापस फिर से क्या करता है, नदी में डुबकी लगाता है और उसके बाद में वो सोने की लकड़, जो कुल्हाड़ी है, वो लाता है। यह देखकर भी क्या हो जाता है कि जो लकड़हारा है, वो कहता है कि भाई यह भी मेरी कुल्हाड़ी नहीं है। तो फिर लकड़हारा उसे कहता है कि आपके बहुत उपकार हो गए, आपने मेरे लिए बहुत कष्ट उठाए और आपने नदियों में से कुल्हाड़ियाँ निकाली। आप मेरे लिए बहुत कष्ट उठाने के कारण मैं आपको धन्यवाद देता हूँ या आपके बहुत उपकार मेरे पर हुए हैं। लेकिन जब वह दोनों कुल्हाड़ी उसकी नहीं है तो जो ग्रामीण है उसके बीच में यानी उसके मन में शंका उत्पन्न हो जाती है कि वो क्या करता है कि उसे कहता है कि मेरा तो कर्म ही है या मेरा धर्म ही है जो दूसरों को यानी मुसीबत में फंसे हैं उनको मदद करना। फिर क्या करता है, ग्रामीण जो है वापस नदी में कूद कर लोहे की कुल्हाड़ी लेकर आता है और यह कुल्हाड़ी देखकर लकड़हारा जो है वो खुश हो जाता है और उसे वो कहता है कि यही कुल्हाड़ी जो है वह मेरी है। इस तरह से वह क्या हो जाता है, खुश होकर उसको, उसके उपकार को जीवन भर न भूलने का वह वादा करता है। ग्रामीण के दिमाग में एक बात समझ में नहीं आती है कि जो लकड़हारा है उसे चांदी की और सोने की कुल्हाड़ी मिलते हुए भी उसने क्या किया है, उसे नकारा है, उसने मना किया है। तभी लकड़हारा क्या करता है कि ग्रामीण के मन में सवाल उठता है, उस सवाल का वो उत्तर देता है कि दूसरों की चीज को अपना करना ठीक नहीं है, मेहनत और ईमानदारी से कमाया हुआ ही धन अपना होता है। यह कहकर वो क्या करता है कि यह बात बता देता है और यह सब बातें सुनकर जो भगवान है वो क्या करता है, ग्रामीण के रूप से बाहर आकर भगवान के रूप में उसके सामने आ जाते हैं और उसकी ईमानदारी पर प्रसन्न होते हैं और उसे एक शर्त भी वो देते हैं कि आपको क्या करना है, हरे भरे पेड़ को नहीं काटना है। आपको क्या करना है कि जो आपको जितनी आवश्यक लकड़ियां लगती हैं, सूखी लकड़ियां, उतनी ही काटनी है और लकड़हारा जो है वो शर्त मंजूर कर लेता है। विद्यार्थियों, अभी हम आगे का दूसरा दृश्य जो है वह पढ़ते हुए उसका स्पष्टीकरण भी देखेंगे। विद्यार्थियों, हमने देखा कि पहले दृश्य में हमें ईमानदारी और मेहनत से कमाया हुआ धन वही अच्छा धन होता है या वही अपना धन होता है, यह सीख यहाँ पे हमें मिली है। अभी हम दूसरे दृश्य में हमें कौन सी सीख मिलने वाली है, यह पाठ पढ़ते हुए सीखते हुए हम देखेंगे। तो पहले हम पाठ पढ़ेंगे।
दूसरा दृश्य है, मंच पर लकड़हारा सो रहा है। मंच के पीछे से उसकी पत्नी आवाज़ देती है। पत्नी, अरे रामू के बापू घोड़े बेचकर सो रहे हो? क्या आज लकड़ी काटने नहीं जाना है? लकड़हारा, जाता हो भगवान। अपनी कुल्हाड़ी उठाकर जंगल की तरफ़ जाता है, मन ही मन सोचता है। जिधर देखो दूर तक जंगल का पता नहीं। जो थे वे कटते जा रहे हैं और उनकी जगह खड़े हो रहे हैं सीमेंट के जंगल। अचानक उसे चोट लगती है। वह चीख उठता है। फिर एक पेड़ की छांव में बैठ जाता है। आहा, कितनी ठंडी छाया है। सारी थकान दूर हो गई। हरे भरे पेड़ के नीचे से उठकर अपनी कुल्हाड़ी संभालता है। चलो, यही सही, इसे ही साफ़ करे। कुल्हाड़ी चलाने की मुद्रा में हाथ उठता है। तो दूसरे दृश्य में हमने देखा कि लकड़हारा जो है वो क्या करता है, सो रहा होता है और उसकी पत्नी उसे आवाज़ देती है कि रामू के बापू, आपको आज लकड़ियाँ काटने के लिए नहीं जाना है क्या? तभी वह क्या कहता है उसे, हाँ भगवान, मुझे लकड़ियाँ काटने जाना है। और वो क्या करता है, अपनी कुल्हाड़ी उठाकर जंगल की तरफ़ जाता है और मन ही मन सोचता है, क्योंकि जब वो जंगल में पहुँचता है तो दूर दूर तक जंगल का पता ही नहीं और जो थे वे कटते जा रहे थे और उनकी जगह जो है वह खड़े हो रहे थे सीमेंट के जंगल। सीमेंट के जंगल यानी सीमेंट की इमारतें। यानी जब जंगल में लकड़हारा जाता है तब लकड़ी की खोज में या वो जाता है तभी उसे एक भी वहाँ पे पेड़ दिखता नहीं है। यानी जंगल में जो पेड़ पौधे थे वह सब कट गए थे और उसकी जगह सीमेंट की इमारतें बन गई थी। वह चलते हुए आगे जाता है तब उसको अचानक से चोट लगती है और चीख उठता है। फिर वह एक पेड़ के छांव के नीचे बैठ जाता है और छांव के नीचे बैठने के बाद उसे बहुत ही अच्छा शीतल छाया की वजह से उसकी थकान जो है वो दूर हो जाती है।
हरे भरे पेड़ के नीचे से उठकर अपनी कुल्हाड़ी संभालता हुआ वो क्या करता है, चलो यही सही, इसे ही साफ करें। यानी वो क्या सोचता है कि जिस पेड़ के नीचे वो बैठा था वही पेड़ को देखकर वो क्या करता है कि यही सही है पेड़ और इसे ही मुझे क्या करना है, अभी काटना है। कुल्हाड़ी चलाने की मुद्रा में वह हाथ उठाता है, यानी वो क्या करता है, पेड़ काटने के लिए अपनी कुल्हाड़ी चलाने के लिए तैयार हो जाता है। पेड़, अरे अरे यह क्या कर रहे हो? लकड़हारा चौंक कर, कौन? आसपास नजर दौड़ाता है। पेड़, अरे भाई यह तो मैं हूँ। लकड़हारा डर कर, कौन? भू, भूत? पेड़, डरो नहीं भाई, मैं तो पेड़ हूँ, पेड़ हूँ। लकड़हारा आश्चर्य से, पेड़ क्या तुम बोल भी सकते हो? पेड़, भाई मुझमें भी प्राण है, तुम मुझ बेकसूर पर क्यों वार कर रहे हो? लकड़हारा, तो क्या करूं, चार चार बच्चों को पालना पड़ता है, यही एक रास्ता है रोजी रोटी का। तो जब ये लकड़हारा जो है वो पेड़ पर कुल्हाड़ी चलाने जाता है तभी पेड़ आवाज देता है और कहता है लकड़हारे को, अरे अरे यह क्या कर रहे हो? और लकड़हारा चौंक कर यहाँ वहाँ अपनी नजर दौड़ाता है और देखता है कि कौन बात कर रहा है। तभी पेड़ जो है वो कहता है, अरे यह तो मैं हूँ। तभी भी लकड़हारा डर जाता है कि जो बात कर रहा है वो कोई तो दिख नहीं रहा, यहाँ पे भूत वगैरह है क्या क्या, ऐसे उसे लगता है। तभी पेड़ कहता है कि डरो नहीं भाई, मैं तो पेड़ हूँ। तभी पेड़ क्या करता है, लकड़हारे को बताता है कि मैं पेड़ आपसे बात कर रहा हूँ। लकड़हारा आश्चर्य से, पेड़ क्या तुम भी बात कर सकते हो? क्योंकि लकड़हारे को पहले बार ऐसे पेड़ बोलते हुए दिखाई देता है, इसलिए वो क्या करता है पेड़ को, क्या तुम बातें भी कर सकते हो, बोल भी सकते हो? तभी पेड़ उसे कहता है कि भाई मुझमें भी प्राण है, मैं भी, मेरे में भी जीव है, तुम मुझे बेकसूर पर, यानी तुम जो है मैं मुझे, मैं एक बेकसूर पेड़ हूँ और तुम मुझ पे वार क्यों कर रहे हो? तो वो क्या करता है कि लकड़हारा मेरे जैसे बेकसूर पर आप कुल्हाड़ी का वार क्यों कर रहे हो? तभी लकड़हारा कहता है कि मैं कर भी क्या कर सकता हूँ, क्योंकि मेरे घर में चार चार बच्चे हैं जिन्हें मुझे पालना पड़ता है और लकड़ियाँ काट कर बेचना यही तो मेरा काम है और अगर यह नहीं करूँगा तो मैं रोजी रोटी कैसे कमाऊँगा, बच्चों को पेट जो है वो कैसे पालूँगा, उनको खाने के लिए कैसे कुछ दे पाऊँगा, क्योंकि मैं हर वक्त क्या करता हूँ, सूखे पेड़ों की लकड़ियाँ काट कर उन्हें बाजार में बेचकर उससे पैसा कमाता हूँ और मेरी दिन की रोजी रोटी चलाता हूँ। अगर तू ऐसा कहेगा तो मेरा क्या होगा? पेड़, अरे भाई, अधिक बच्चे होने के कारण परिवार में दुख तो आएगा ही, पर तुम कितने बदल गए हो। तुम यह भी भूल गए हैं कि मैं ही तुम्हें जीने के लिए शुद्ध हवा, पानी और भोजन सभी कुछ देता हूँ। लकड़हारा, यह तो तुम्हारा काम है, इसमें उपकार की क्या बात है? पेड़, मैंने कब कहा उपकार है भाई, यह तो पर यह तो तुम अच्छी तरह जानते हो कि बिना हवा के मनुष्य मनुष्य जिंदा नहीं रह सकता। उसे सांस लेने के लिए शुद्ध हवा तो चाहिए ही, और हवा को शुद्ध करने का काम मैं ही करता हूँ। लकड़हारा, ठीक है, पर मेरे सामने भी तो समस्या है। तो जब भी लकड़हारा पेड़ को बताता है कि मैं अगर लकड़ियाँ नहीं बेचूंगा तो मैं मेरे बच्चे का पालन पोषण कैसे करूंगा, उनका पालन कैसे करूंगा, इसलिए मुझे पेड़ काट कर लकड़ियाँ लकड़ियाँ बेचना ही मेरे को योग्य लगता है। तभी पेड़ क्या कहते हैं कि अरे भाई, अधिक बच्चे होने के कारण परिवार में दुख तो आएगा ही, क्योंकि उसके लकड़हारा जो है उसके चार बच्चे हैं। जितना बड़ा परिवार होता है उतनी उनकी समस्याएं ज़्यादा निर्माण हो जाती हैं, क्योंकि सभी के लिए खान पान देखो या उनका पालन करना थोड़ा कठिन हो जाता है। तो यहाँ पे पेड़ कहते हो कि तुम कितने बदल गए हो, कि तुझे पता है कि मैं तुम्हें शुद्ध हवा देता हूँ जिसके कारण आप ज़िंदा रहते हो, जिसके कारण आपको पानी मिलता है, जिसके कारण आपको भोजन मिलता है। यह सभी बातें मैं आपको देता हूँ। अगर आप मुझे काटोगे या काट दोगे तो आपको यह सब बातों की या यह सब चीज़ों की क्या होगी, आवश्यकता निर्माण होगी और यह आपकी आवश्यकताएँ कोई भी पूर्ण नहीं कर सकता है। तभी लकड़हारा यह बात सुनकर पेड़ को कहता है कि यह तो तुम्हारा काम ही है, ये इसमें आपके उपकार की क्या बात है। तभी पेड़ क्या कहता है, मैं आपको उपकार की बातें नहीं बता रहा हूँ, पर आप अच्छी तरह जानते हैं कि बिना हवा के आप मनुष्य जो है वो ज़िंदा नहीं रह सकते हैं। सांस लेने के लिए आपको शुद्ध हवे, हवा जो है वो चाहिए और यह शुद्ध हवा सिर्फ़ मैं ही दे सकता हूँ। इसलिए अगर मुझे आप काटोगे तो आपको सांस लेने के लिए शुद्ध हवा नहीं मिलेगी। तभी यह बात सुनकर लकड़हारा वापिस कहता है, आप जो बात बता रहे हैं वो ठीक है, सही है, पर मेरे सामने भी समस्या है। क्या समस्या है? तो मेरे घर में मेरे बच्चे हैं, मेरी बीबी है, उनका पालन करना वह भी क्या है, मेरा कर्तव्य है। अगर मैं आपको काट कर नहीं बेचूँगा तो मेरे सामने भी क्या हो जाएगी, बड़ी समस्या निर्माण हो जाएगी। पेड़, यदि तुम हमें काटते रहे तो ये बेचारे वन्य पशु कहाँ जाएँगे? क्या तुम अपने स्वार्थ के लिए उनका घर उजाड़ दोगे? लकड़हारा, तो फिर क्या मैं अपना घर उजाड़ दूँ? पेड़, मेरा मतलब यह नहीं है। यदि तुम इसी तरह हमें काटते रहे तो अच्छी वर्षा कैसे आएगी? और एक दिन लकड़हारा, तुम्हारी बात तो ठीक है, पर अब तुम ही बताओ मैं क्या करूँ? पेड़, कम से कम अपने हाथों अपने ही पैरों पर कुल्हाड़ी तो मत मारो। कभी हरा भरा पेड़ मत काटो, उन्हें अपने बच्चों के समान पालो ताकि चारों ओर हरियाली छाई रहे। लकड़हारा हामी भरता है, उसी समय पर्दा गिरता है।
तो यहाँ पे हमने देखा कि जो लकड़हारा है वो अपनी समस्या पेड़ को बता देता है। तभी पेड़ क्या करता है कि अगर आप इसी तरह मुझे काटते रहोगे तो क्या होगा कि इन पेड़ पौधों पर रहने वाले जो पशु पक्षी है, वन्य पक्षी है, वो कहाँ जाएँगे? यानी वो उनका घोंसला मेरे पेड़ पौधों पर बनाता है तो उनके अगर पेड़ ही नष्ट हो जाएँगे तो उनके घर भी नष्ट हो जाएँगे। तो फिर यह वन्य पशु कहाँ रहेंगे? तो पेड़ लकड़हारे को कहते हैं कि क्या आप अपने स्वार्थ के लिए दूसरों का घर उजाड़ दोगे? तभी लकड़हारा पेड़ से वापिस सवाल करता है तो फिर मैं भी क्या करूँ, मेरा घर भी ऐसे ही उजाड़ दूँ? तो पेड़ कहता है, मेरा मतलब ऐसा नहीं, यदि तुम इसी तरह हमें काटते रहे तो अच्छी वर्षा कैसे आएगी? और एक दिन तो लकड़हारा कहता है, तुम्हारी बात तो ठीक है, पर अब तुम ही बताओ मैं क्या करूँ? तभी पेड़ क्या कहता है लकड़हारे से कि कम से कम अपने हाथों से अपने ही पैरों पर कुल्हाड़ी तो मत मारो, यानी कभी भी हरा भरा पेड़ मत काटो, उन्हें बच्चों के समान पालो ताकि चारों ओर हरियाली छाई रहे। और लकड़हारा क्या करता है, हामी भरता है, यानी वो स्वीकार करता है कि मैं कभी भी हरा भरा पेड़ नहीं काटूँगा। तो यहाँ पे जो है वो पेड़ के माध्यम से और लकड़हारा के माध्यम से एक एकांकिका के रूप से हमें यहाँ पे यही बात बताई है कि हमें क्या करना है, पेड़ पौधों को लगाना है, क्योंकि आज के ज़माने में इमारतों के कारण, यानी जो सीमेंट की इमारतें बनती जा रही है, उसके कारण क्या हो रहा है, बहुत से जंगल के पेड़ पौधे कटते जा रहे हैं। और इसी तरह अगर पेड़ पौधे कटते जाएँगे तो हमें शुद्ध हवा नहीं मिल पाएगी। उसी तरह से पेड़ पौधों के कारण वर्षा होती है, यानी बारिश होती है, वो बारिश नहीं होगी और हमारे सामने अनेक समस्याएँ खड़ी हो जाएगी। इसलिए हमें क्या करना है, हमें एक एक या एक से ज़्यादा पेड़ लगाते जाना है। अगर आप एक पेड़ काट रहे हो तो उसकी जगह आप दो तीन पेड़ यानी पौधे आपको लगाने हैं। और पेड़ यही वादा किससे चाहता है, लकड़हारे से।
तो विद्यार्थियों, लकड़हारा और वन एक एकांकी है और इस एकांकी के माध्यम से लेखक ने पाठकों को पर्यावरण के प्रति सचेत किया है और उसके संवर्धन के लिए भी प्रेरित किया है। पेड़ पर्यावरण का एक अंश है जो हमें शुद्ध हवा, फल, फूल, लकड़ियाँ और वर्षा यानी बारिश देते हैं। अतः सभी का यह कर्तव्य है कि वे पेड़ का संवर्धन करें और भारी मात्रा में पेड़ लगाए। प्रस्तुत एकांकिका का लकड़हारा मेहनती व ईमानदार है, लेकिन अपने चार चार बच्चों का पेट पालने के लिए हरे वृक्षों की लकड़ियाँ काटता है। एक दिन उसकी ईमानदारी की परीक्षा स्वयं भगवान एक ग्रामीण व्यक्ति के वेश में आकर लेते हैं और उसे संदेश देते हैं कि वह हरे भरे पेड़ की कटाई न करे। फिर भी पत्नी के कहने पर लकड़हारा पेड़ की कटाई करने जाता है। ऐसे में पेड़ स्वयं उसके साथ बातें करते हुए अपने महत्व एवं उपयोगिता के बारे में बताता है। पेड़ के साथ वार्तालाप करने से लकड़हारे की आँखें खुल जाती हैं और वह पेड़ न काटने का निर्णय लेता है। विद्यार्थियों, हमने यहाँ तक पाठ सीखा। इस पाठ में आए हुए कठिन शब्द के हम अर्थ देखेंगे। पहला शब्द है इंतजाम। इंतजाम का अर्थ है प्रबंध। उपकार। उपकार का मतलब भलाई। कष्ट। कष्ट का अर्थ है पीड़ा। कोशिश। कोशिश का मतलब है प्रयास। चिंतित। चिंतित का अर्थ है चिंता से परेशान। जरूरत। जरूरत का अर्थ है आवश्यकता। प्रसन्न। प्रसन्न यानी खुश। प्राण। प्राण यानी जान। बलि। बलि का अर्थ है आहुति, भेंट या चढ़ाव।
बेकसूर, निर्दोष, भाग्यवान यानी नसीब वाला, मंजूर का अर्थ है स्वीकार, मुद्रा यानी हाव भाव मुसीबत यानी संकट, मेहनत यानी श्रम, वेश यानी भेस, शर्त यानी बाजी, शुद्ध यानी साफ, समस्या का अर्थ है परेशानी। इस पाठ में आए हुए मुहावरे देखेंगे। अपने पैरों पर कुल्हाड़ी मारना। अपने पैरों पर कुल्हाड़ी मारना, इसका अर्थ है खुद अपना नुकसान करना। घोड़े बेचकर सोना। घोड़े बेचकर सोना, इसका अर्थ है निश्चिंत होकर सोना। हामी भरना। हामी भरना का अर्थ है स्वीकार करना। विद्यार्थियों, यहाँ तक हमने यह पाठ सीखा। आपको दिए हुए शब्दार्थ और मुहावरे अपने नोटबुक में लिखने हैं। विद्यार्थियों, इस पाठ से हमें एक सीख मिली है, मेहनत से, ईमानदारी से हमें काम करना चाहिए। और दूसरी सीख मिली है हमें हमें पेड़ पौधों को बचाना है, उन्हें लगाना है, उनका संवर्धन करना है। यह दो सीख हमें इस पाठ से मिली है। फिर मिलेंगे अगले ऑनलाइन अध्ययन अध्यापन में। धन्यवाद।